Hello students, today we are going to learn unit 9, chapter 1, poem, books, okay, see, poem, coming, coming, याने कि अंदर आओ, अंदर आओ, said the library door, किसने कहा है, library door ने, कि अंदर आओ, अंदर आओ, I opened it wide, तो मैंने उनको खोला, and so books galore, galore means, बहुत सारी books, okay, and so books galore, कि मैंने बहुत सारी books देखी, तो library door क्या कह रहा है, अंदर आओ, अंदर आओ, and जब मैंने उसको खोला, तो मैंने वहाँ पर बहुत सारी books देखी, tall, skinny books, tall यानि लंबी सी, और skinny यानि पतली, तो मैंने लंबी और पतली books देखी, up high on the cells, यानि कि उसकी जगह पर up high, यानि कि उपर की तरफ बहुत उचे तक, वो अपनी जगह पे रखी हुई थी, little fat books, और छोटी और fat books भी थी, छोटी और जाडी books भी थी, that stood by themselves, then cells, यानि खुद से ही, वो खुद से ही खड़ी हुई थी, okay, then I opened one up, कि मैंने एक book को open किया, and sat down to look, और देखने के लिए बैठ गया, the pictures told stories, क्या था, उस book में pictures, जो क्या कर रहे थे, स्टोरी बता रहे थे, told stories, यानि pictures, स्टोरी कह रहे थे, pictures book होती है, picture book होती है students, जिसमें stories भी होती है, वो वाली book, okay, जिसमें हमें picture के through हमें स्टोरी बताई जाती है, वो वाली book, what a wonderful book, और child को वो book बहुत पसंद आई, इसलिए वो क्या कह रहा है, what a wonderful book, okay, so in this poem, library, library यानि जहां पर बहुत सारी books होती है, वो तो library door ये boys को बुला रहा है, children को बुला रहा है, कि अंदर आओ, अंदर आओ, जब वो लोग अंदर गए, तो उन्होंने क्या देखा, बहुत सारी books देखी, वो कैसी थी, लंबी और पतली सी भी थी, और वो बहुत उचे रखी थी, उपर रखी थी, उसकी जगा पे, और little fat, यानि की छोटी और जाड़ी book भी थी, वो अपने आप खड़ी हुई थी, कि वो खुद से ही खड़ी रहती थी, जब उन्होंने एक book लेकर open किया, तो उन लोगोंने क्या देखा, कि वहाँ पर book में बहुत सारे pictures थे, और वो क्या कह रहे थे, stories कह रहे थे, देन, what a wonderful book, तो यह चिल्रन को वो book बहुत पसंद आई, क्यूंकि उसमें बहुत सारे pictures थे, ओके, now we will see new words, library, यानि जहाँ पर हम लोग बहुत सारी books रखते हैं, books देखते हैं, वो place, ओके, देन, galora, galora means बहुत सारी books, बहुत सारे numbers, okay, then skinny, skinny यानि पतलीजी, cells यानि जगह पे, cells यानि जगह पे, okay, now new words you have to write in your English notebook, okay,